Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी अपना evening routine. वैसे मेरा हर शाम इतना अच्छा, इतना हैपनिंग और रोमांटिक तो कभी नहीं होता है, क्योंकि इतना अच्छा वेदर तो नहीं रहता है हर रोज़। आज कोलकाता में बहुत अच्छा वेदर था तो मैं टेरेस पे आ गई, बहुत ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी।
बचपन में स्कूल के बाद हम लोग तो सब टेरेस पे ही रहते थे, टेरेस पे बातें करते थे, एक दूसरे से खेलते थे, शाम तक हम लोगों का मस्ती चलती थी। और अभी का जनरेशन बोलो फिर अभी का सोसाइटी ऐसा हो गया कि टेरेस पे कोई जाते ही नहीं, सब कोई मोबाइल, लैपटॉप तो या फिर रील्स देखने में बिज़ी होता है। पर मुझे लगता है नेचर के साथ कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो आपको सुकून मिलता है, जो फ्रेशनेस मिलता है, वो कोई सोशल मीडिया में आपको नहीं मिलता है। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जितना हो सके नेचर के साथ और नेचुरल चीज़ों के साथ ही मैं आगे बढ़ूँ, ताकि आगे का लाइफ मेरा हेल्दी हो, अच्छा हो और मेरा ब्रेन भी अच्छा रहे। क्योंकि जितना ज़्यादा सोशल मीडिया में आप कनेक्ट रहोगे उतना ज़्यादा एंजाइटी होगी, क्योंकि वहाँ पे इतना ज़्यादा हैपनिंग लाइफ दिखाता है, इतना सक्सेसफुल दिखाता है, इतना फैशनेबल आपको हर एक चीज़ दिखता है, आपको लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा पीछे हो, पर ऐसा नहीं है।
मेरी बहुत सारी ऐसी सिस्टर है जो जिम नहीं जा पाती है, घर से अलाउ नहीं करते या फिर बजट नहीं होता है। जो लोग टीनेज है वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते जिम में, बट सबके पास टेरेस होगा, गार्डन होगा, तो आराम से आप वहाँ पे वर्कआउट कर सकते हो। अगर कुछ नया करने का दिल है कोई बात नहीं, आप एक घंटा वर्कआउट कर लो, सिर्फ और सिर्फ आपको वर्क करना है। पर वर्क करते वक्त आपके पास फ़ोन नहीं होना चाहिए, आप अपने आप को डिस्टर्ब ना करो, ऑल टाइम फ़ोन मत रखो अपने आप को, कुछ टाइम विदाउट फ़ोन भी रहो, आप बहुत अच्छा फील करोगे, आपको फ्रेश हवाएं मिलेगी, उसके साथ आप वर्कआउट करोगे एंड जो स्वेटिंग होगा ना, फैट बर्न होता है, आपका स्किन का क्वालिटी इम्प्रूव होता है, क्योंकि जितना आप स्वेट करोगे ना, जितना भी डर्ट्स गंदगी होगा वो नेचुरली रिमूव होता है। इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो भी करता है, एक्ने और पिंपल का प्रॉब्लम भी रहता है वो भी सोल्यूशन हो जाता है। जस्ट उसको कंटिन्यू करना होता है, अपने डाइट पे फोकस करना होता है और वॉक करने से आपका ब्लड सर्कुलेशन भी बहुत ज़्यादा हाई होता है, जिसके आपका हेयर का क्वालिटी भी अच्छा है। जो छोटे छोटे Simple Simple चीज़ होता है जो हम लोग फॉलो नहीं करते, जस्ट हम लोग को लगता है घर बैठे सोफे में बैठ के स्क्रॉल कर रहे हैं या फिर टीवी देख रहे हैं, ऐसा कुछ प्रोडक्ट मिल जाए जिससे हम लोग का मैजिक हो जाए, वैसे कुछ नहीं होता है। आप अगर एडुकेटेड हो, आप पढ़ाई लिखाई करो, आप थोड़ा सा देखो चीज़ों को, आपको समझ में आएगा। ट्वेंटी परसेंट हम लोग का एक्सटर्नल जो कोई भी क्रीम सीरम ट्वेंटी या फिर थर्टी परसेंट वो वर्क करता है, वो आपको सपोर्ट देता है, एंड सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आपको इंटरनल चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा बेटर करता है।
तो दैट्स इट, यही सारी चीज़ें हैं जो छोटी-छोटी चीज़ों को फॉलो करके हम अपने आप को और ज़्यादा हेल्दी रख सकते हैं और नेचर फ्रेश ऑक्सीजन, फ्रेश हवाएं जो हमारे हेल्थ के लिए तो अच्छा होता ही है। और ऐसे ही छोटी-छोटी चीज़ों से आप अपने मी टाइम को एंजॉय कर सकते हो। और अभी मैं नीचे आके देख रही हूँ कि मेरा टॉम बाबू उठ गया है क्योंकि वो सो रहा था। वैसे तो हम सब कोई शाम के रूटीन को लेके थोड़ा बहुत स्ट्रगल करते हैं। हमें ऐसा लगता है कि शाम हो गया चलो घूमने चले जाते हैं, या फिर शाम हो गया थोड़ा सा कुछ मूवी देख लेते हैं, या फिर लैपटॉप के सामने बैठ जाते हैं के ड्रामा देखने के लिए। ऐसा ही कुछ हमारा लाइफस्टाइल चलता है, या फिर हम लोग सोफे में बैठ जाते हैं गप्पे मारने के लिए। और आज के डेट में तो गप्पे मारने के लिए भी टाइम नहीं होता है, सब कोई अपने मोबाइल पे बिजी रहता है। और इसी कारण हमारे जो बॉडी है वो टायर्ड नहीं होता है क्योंकि हम लोग कुछ एक्टिविटी नहीं करते, एक जगह पे सिट होके बैठ जाते हैं, जिसके कारण हमें नींद आने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। और रात भर जागने से आपको क्रेविंग होता है, तो आप स्वीट खाते हो, आप जोमेटो से ऑर्डर करते हो, मैगी खाते हो, जिससे एक्सेस बॉडी का वेट बढ़ता है, पीसीओडी हार्मोनल का प्रॉब्लम बढ़ जाता है, पिगमेंटेशन, आपको एंटी एजिंग का भी फेस करना होता है। तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम हमें फेस करना होता है अर्ली एज में। एंड मैं अभी आ गई हूँ मेरा jumba class. यस गाइस, आप लोगों के साथ मैं फर्स्ट टाइम SHARE कर रही हूँ। थ्री मंथ ऑलरेडी हो चुका है मैंने jumba class ज्वाइन किया हुआ। एंड आज मैं आप लोगों के साथ ये चीज़ SHARE कर रही हूँ कि थ्री मंथ जो मैंने jumba class किया है, हफ्ते में मेरा दो दिन रहता है। इतना अच्छा पॉजिटिव मेरा मतलब वाइब मिलता है मुझे, मैं बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हूँ क्योंकि जो डांस होता है ना उसमें वर्कआउट रहता है एंड आपका जो एनर्जी लेवल होता है ना डे बाय डे इंक्रीज होता है। jumba class में शूट करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि डांस करते वक्त किसी का हाथ पैर अगर फ़ोन पे लग गया, ट्राइपॉड पे लग गया तो वो पूरा पैसा बर्बाद हो जाता है। आप किसी को कुछ बोल भी नहीं सकते, इसलिए मैंने खुद से शूट नहीं किया, पर बाहर से जो जिम का जो ट्रेनर था वो शूट कर रहे थे अपना सोशल साइट में डालने के लिए, तो मैंने उनसे थोड़ा बहुत क्लिप लिया ताकि मैं आप लोगों के साथ SHARE कर पाऊँ कि अभी मैंने अपना रूटीन पे jumba class को भी ऐड किया है। और इससे मैं बहुत ज़्यादा खुश रहने लगी हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ मिलना होता है, बातें होती है, डांस होता है, थोड़ा सा म्यूज़िक होता है और बहुत ज़्यादा फन भी होता है। सो येस गाइस, अभी मेरा रूटीन में jumba class ऐड हो चुका है और आप लोग भी अगर कोई अगर करना चाहते हो तो कर सकते हो, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। बहुत कोई है वेट ट्रेनिंग करना पसंद नहीं करते, वो लोग आराम से jumba class कर सकते हैं और फिटनेस को भी अपना मेंटेन कर सकते हैं। वन आवर अच्छे से क्लास कर लिया है, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग भी हो चुका है और बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ। और एक ग्रुप पिक्स तो बनता है तो वही ले रही थी मैं।
jumba class के बाद घर आने के बाद मैंने सूट नहीं किया था क्योंकि मैं घर का थोड़ा बहुत काम कर रही थी, जैसे कि बेडशीट चेंज करना हो, घर को थोड़ा क्लीन करना हो। उसके बाद मैं अभी नहा रही हूँ एंड नहाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, जितना भी स्वेट रहता है वो तो रिमूव होता है। एंड आप अगर आप अपने nightroutine को और अच्छा करना चाहते हो तो अपना रूटीन पे शावर को ज़रूर ऐड कर लो, क्योंकि अगर आप शावर लेते हो उससे बहुत फ्रेशनेस फील करते हो, आपको बहुत अच्छा नींद भी आता है, बॉडी बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करता है। एंड स्वेटिंग रहता है तो मैं नहा लेती हूँ और अपना हेड वॉश भी कर लेती हूँ ताकि जितना भी डर्ट्स रहता है वो रिमूव हो जाता है, ताकि हेड वॉश हो जाएगा तो डैंड्रफ नहीं होगा, हेयर मेरा फ्रेश रहेगा, स्मेल नहीं आएगा और हेयर फॉल भी ज़्यादा नहीं होगा। तो ये छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। इससे हमारे हाइजीन भी मेंटेन रहता है और हमारे स्किन भी अच्छा रहता है और हमारे जो नाइट का जो रूटीन होता है वो बहुत अच्छा और स्मूथ हो जाता है। हमारे जो रूटीन है ना वो बहुत ज़्यादा Simple होना चाहिए ताकि हम लोग इजीली फॉलो कर सकते हैं। ऐसा फैंसी रूटीन नहीं होना चाहिए ताकि जोश जोश में हम लोग एक हफ्ता दो हफ्ता फॉलो तो कर ले, पर वो लाइफ टाइम हम लोग फॉलो नहीं कर पाते क्योंकि वो सारी चीज़ नहीं होता है रियल लाइफ में, वो वीडियोस में देखने में ही अच्छा लगता है। ऐसा रूटीन होना चाहिए ताकि इजीली हम सब कोई उसको फॉलो भी कर सके और हमारे हेल्दी लाइफस्टाइल में हम लोग ऐड कर पाए। सो, यहाँ पे नहाने के बाद मैं सीरम यूज़ कर रही हूँ, लॉरियल का सीरम। ये मेरा बहुत टाइम से सीरम यूज़ कर रही हूँ और बहुत अच्छा सीरम है, तो मैं इसी को ही सीरम को यूज़ करती हूँ। अभी तक मैंने रिप्लेस तो नहीं किया है, पर प्लम का मैंने कोकोनट सीरम एक बार लिया है, पर वो अभी तक उतना ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करती हूँ, पर वो भी अच्छा है। पर लॉरियल का सीरम बहुत अच्छा है और ये ड्राइनेस को भी बहुत हद तक कम कर देता है। एंड जो भी आप हीट यूज़ करते हो उससे पहले भी अगर यूज़ किया जाए तो उससे भी प्रोटेक्ट करता है। थोड़ा देर पहले ही मुझे एक पार्सल रिसीव हुआ। एक्चुअली मिंत्रा में ना अभी मैंने बहुत सारा कॉट सेट, नाइट सूट और थोड़ा बहुत टॉप्स मैंने ऑर्डर दिया है, तो थोड़ा-थोड़ा करके मुझे रिसीव हो रहा है। तो आज मुझे रिसीव हुआ है नाइट सूट और ये पिंटरेस्ट में मैंने देखा था, बहुत ज़्यादा ही देखा था मैंने, तो इसको स्क्रीनशॉट लेके मैं रखी थी कि मुझे भी लेना है। तो मिंत्रा में मुझे अवेलेबल मिला तो मैंने ले लिया और ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट लग रहा है, बहुत प्रिटी भी लग रहा है।
नाइट सूट कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी कूल और काफ़ी स्टाइलिश भी है। इसके बाद मैं जाऊंगी cooking करने, क्योंकि वर्कआउट के बाद जो मील होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बट नाइट में मुझे ज़्यादा तामझाम खाना अच्छा नहीं लगता है।
रात के dinner के लिए मैं बना रही हूँ फ्रेंच फ्राइज़, जिसके लिए मैं स्वीट पोटैटो में यहाँ पे यूज़ करूँगी। और ये मेरा स्वीट पोटैटो का हाथ पैर ऑलरेडी निकल चुका है। स्वीट पोटैटो बहुत ही हेल्दी होता है, आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें नेचुरल कैरेटिन होता है, रेटिनॉइल होता है, जो हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए और ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत अच्छे होता है। आप वेट लॉस में हो, आपको हार्मोनल प्रॉब्लम है, आपको वेट मैनेज करना है, आपको आपके स्किन का क्वालिटी अच्छा करना है, आपको कुछ भी करना है, आप स्वीट पोटैटो को अपना डाइट पे इंक्लूड कर सकते हो, आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। स्वीट पोटैटो को आप चाट बना के खा सकते हो। मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ रेसिपी SHARE किया है। और स्वीट पोटैटो थोड़ा हार्ड होता है तो उसको फ्रेंच फ्राइज़ का जो कट होता है ना, वो शेप देना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। मेरे से तो होता नहीं है, तो मैं जैसे तैसे करके इसको कट कर लेती हूँ। इसके कट करने के बाद इसको अच्छे से जो नॉर्मल वाटर होता है उसमें सोक करना है पाँच से दस मिनट, बट थोड़ा सा सॉल्ट देने के बाद जो भी गंदगी रहता है वो रिमूव हो जाता है। नमक वाटर से क्लीन करने के बाद फ्रेश वाटर से भी एक बार क्लीन कर लेंगे। इसके बाद कुछ मसाला इसमें ऐड करेंगे, एयर फ्रायर करूँगी मैं इसको। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा मैं यहाँ पे पेरी पेरी मसाला ऐड कर रही हूँ। आप लोग नॉर्मल घर पे जो मसाला होता है वो भी ऐड कर सकते हो। और ये मैंने बनाया है ओट्स खिचड़ी, ज़्यादा से ज़्यादा दस से बारह मिनट लगा होगा। प्रेशर कुकर में बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत ही इजी है इसको बनाना भी। और रेडी हो गया है मेरा फ्रेंच फ्राई। और ये बहुत ही कुरकुरे चटपटा सा भी लगता है और विदाउट गिल्टी खा सकती हूँ क्योंकि ये हेल्दी भी है। और स्वीट पोटैटो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, तो आप लोग एक बार ट्राई करना। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने घी ऐड किया है ताकि अच्छा लगे, क्योंकि खिचड़ी में ना घी बहुत ही यम लगता है खाने में, तो इसलिए मैंने ऐड किया है। जो मेरा dinner का जो टाइमिंग होता है ना वो होता है सात और आठ के बीच। वो डिपेंड करता है कि कौन सा कैसा काम है, बट आठ से ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि dinner का जो टाइमिंग होता है वो सोने से दो घंटा पहले होना चाहिए और dinner लाइट होना चाहिए ताकि डाइजेस्ट अच्छे से हो। जितना अच्छा डाइजेस्ट होगा वो उतना ज़्यादा हमारे हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा।
आफ्टर dinner अब मैं करूँगी अपना नाइट Skin care रूटीन। और मेरा ना हर दिन जैसे सातों दिन मेरा एक ही जैसा स्किन रूटीन नहीं होता है नाइट में। वीकेंड में मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा Skin care में करती हूँ, वीकेंड में थोड़ा सा टाइम लेके करती हूँ और बाकी टाइम पे नॉर्मली Skin care मैं फॉलो करती हूँ। और मेरा स्किन कभी ड्राई रहता है, कभी ऑयली रहता है, कभी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहता है, बिकॉज़ मेरा हार्मोनल प्रॉब्लम है। तो स्किन जैसा जिस दिन मुझे फील होता है उस हिसाब से मैं टोनर मॉइस्चराइज़र उस हिसाब से मैं चेंज करती रहती हूँ। आज जैसे मुझे बहुत ज़्यादा ड्राई फील हो रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा हाइड्रेटिंग में टोनर यूज़ किया था कि स्किन थोड़ा सा हाइड्रेट रहे। और फुल नाइट एसी चलता है तो स्किन हाइड्रेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये है कोरियन बहुत फेमस सीरम, ये तो मतलब बहुत ज़्यादा हाइप में था तो इसको मैंने ऑल ओवर ख़त्म ही कर दिया है। ये स्किन के लिए बहुत अच्छा है, ये हाइड्रेट करता है आपकी स्किन को और एक अच्छा नेचुरल ग्लो भी देता है। बट इसको लगाने से आपके ग्लास जैसे स्किन भी नहीं होगा ना आपका कोरियन बन जाओगे ना कोरियन जैसा आपका स्किन होगा, आपका जेनेटिक जैसा है आपका वैसे ही स्किन रहेगा। बट स्किन का जो टेक्सचर है, स्किन के हाइड्रेशन है वो बेटर हो सकता है, सो लगा सकते हो। एंड उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ मॉइस्चराइज़र, पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र बेस्ट है, लाइट वेट है, मेरे पास था तो मैंने यूज़ कर लिया। इसको मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ अपना टीनेज टाइम से, और वैसे भी बहुत सारा ऐसे ही लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। एंड मैं थोड़ा लाइट वेट ही मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ। एंड यहाँ पे मैं डॉट एंड की का जो मॉइस्चराइज़र है ये ना बहुत जल्दी एक्सपायर होने वाला है, जैसे पंद्रह बीस दिन में। तो इसका जितना भी थोड़ा बहुत बचा हुआ है इसको मैं अपना हैंड में पूरा बॉडी में लगा लूँगी ताकि मेरा पैसा वेस्टेज ना हो। मैं ऐसा ही करती हूँ, जब भी एक्सपायर होने लगता है मैं अपना बॉडी में लगा के वो ख़त्म कर देती हूँ। नाइट टाइम पे मैं अच्छे से थोड़ा सा वक्त लेके वुडन कोम से अच्छे से अपने हेयर को ब्रश करती हूँ ताकि हेयर में अच्छे से एक मसाज भी मिल जाए, ब्लड सर्कुलेशन भी हो जाए। बस इतना Simple सा मेरा Skin care रहता है रूटीन जो मैं स्किन और हेयर के लिए मैं फॉलो करती हूँ। जब आप अकेले रहते हो तो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हो अपने लाइफ को लेके कि आगे क्या होगा नहीं होगा, ये सारे चीज़ होता है जब आप खाली बैठते हो, ज़्यादा काम नहीं होता है, इसलिए आप ओवर थिंकिंग होता है, डिप्रेशन होता है। मैं कोशिश करती हूँ कुछ ना कुछ काम करूँ, अपने आप को बिजी रखूँ। जब से मेरी यूट्यूब शुरू किया है तब से तो मैंने बहुत ज़्यादा बिजी हो गई हूँ। फिर मेरा पेट्स है, अपना काम है, घर का काम है, तो मेरे पास उतना टाइम ही नहीं होता है ये सारी चीज़ सोचने के लिए। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहती हूँ और मेरे पास ऐसा कोई भी फ्रेंड नहीं है टॉक्सिक जो मुझे मेरा काम के टाइम पे रोके टोके या फिर मैं ज़्यादा बात करूँ। घर पे बात करती हूँ, काम करती हूँ, दैट्स इट, मेरा लाइफ इतना तक ही रहता है।
और जो भी मेल्स वगैरह आता है वो मैं जल्दी से जल्दी रिप्लाई कर देती हूँ। उसके बाद मैं सोशल मीडिया रात के टाइम पे यूज़ नहीं करती हूँ। दिन के टाइम पे पूरा दिन क्या खर्चा किया है वो भी मैं नोट करके रखती हूँ ताकि क्लियरिटी रहे मंथ के लास्ट में। उसके बाद अपने बेड को अच्छे से मैं क्लीन रखती हूँ क्योंकि नींद बहुत अच्छा आता है, बचपन से ही मेरा आदत है। उसके बाद हो गया है मेरा नाइट का पूरा रूटीन। में ऐसे ही Simple सा रूटीन है जो हर कोई फॉलो कर सकता है। और आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अपना ख्याल रखो, जल्दी सो, जल्दी उठो, Skin care करो, ग्रूमिंग में अपना आपको वक्त दो, फिटनेस में वक्त दो और अपने आप को मोटिवेट रखो, कॉन्फिडेंट रखो ताकि आप लाइफ में आगे बढ़ सको, सक्सेस मिल सके। सो गाइस, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। बाय।